दस अगला पाठ है हिंदी में। रजिया सज्जाद जहीर द्वारा लिखित नमक। रजिया सज्जाद जी के जीवन के बारे में पढ़ेंगे। रजिया सज्जाद जहीर जी का जन्म पंद्रह सौ, पंद्रह फरवरी सन उन्नीस सौ सत्रह अजमेर, राजस्थान में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं जर्द, गुलाब, उर्दू कहानी। सम्मान जो हैं इनके ये हैं सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार, उर्दू अकादमी, उत्तर प्रदेश, अखिल भारतीय लेखिका संघ अवार्ड और जो इनकी मृत्यु हुई है वह हुई है अट्ठारह दिसंबर सन उन्नीस सौ उनासी उनासी में। हमारे दृढ़ संकल्प ही हमारी ताकत है, हमारा लिखना ही हमें ज़िंदा रखता है। रजिया सज्जाद जहीर मूलतः उर्दू की कथाकार हैं। उन्होंने बीए तक की शिक्षा घर पर रहकर की ही प्राप्त की। विवाह के बाद उन्होंने इलाहाबाद में, इलाहाबाद से उर्दू में एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में वे अजमेर से लखनऊ आई और वहाँ करामत हुसैन गर्ल्स कॉलेज में पढ़ाने लगी। सन उन्नीस सौ पैंसठ में उनकी नियुक्ति सोवियत सूचना विभाग में हुई। आधुनिक उर्दू कथा साहित्य में उनका महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने कहानी और उपन्यास दोनों लिखे हैं। उर्दू में बाल साहित्य की रचना भी की है। मौलिक सर्जन के साथ साथ उन्होंने कई अन्य भाषाओं से उर्दू में कुछ पुस्तकों के अनुवाद भी किए हैं। रजिया जी की भाषा सहज, सरल, मुहावरेदार है। उनकी कुछ कहानियाँ देवनागरी में लिप्यांतरित हो चुकी हैं। रजिया सज्जाद जहीर की कहानियों में सामाजिक सद्भाव, धार्मिक सहिष्णुता और आधुनिक संदर्भों में बदलते हुए पारिवारिक मूल्यों को उभारने का सफल प्रयास मिलता है। सामाजिक यथार्थ और मानवीय गुणों का सहज सामंजस्य उनकी कहानियों की विशेषता है। पाठ शुरू करते हैं। नमक। कह रहे हैं कि उन सिख बीवी को देखकर साफिया हैरान रह गई थी। किस कदर वह उनकी माँ से मिलती थी। वही भारी भरकम जिस्म छोटी छोटी चमकदार आँखें, जिनमें नेकी, मोहब्बत और रहमदिली की रोशनी जगमगाया करती थी। चेहरा जैसे कोई खुली हुई किताब, वैसा ही सफ़ेद बारीक मलमल का दुपट्टा जैसा उसकी अम्मा मुहर्रम में ओढ़ा करती थी। चेहरा जैसे कोई जब साफिया ने कई बार उनकी तरफ़ मोहब्बत से देखा तो उन्होंने भी उसके पास बारे में घर की बहू से पूछा। उन्हें बताया गया कि ये मुसलमान है, कल ही सुबह लाहौर जा रही हैं अपने भाइयों से मिलने, जिन्हें जिन्हें उन्होंने कई साल से नहीं देखा। लाहौर का नाम सुनकर वे उठकर साफिया के पास आ बैठी और उसे बताने लगी कि उनका लाहौर कितना प्यारा शहर है, वहाँ के लोग कैसे खूबसूरत हो।